नमस्कार दोस्तों, Bharat Ek Soch देख रहे हैं आप। दोस्तों, यूपी में राज्यसभा का चुनाव बेहद दिलचस्प हो गया है। आठवीं सीट के लिए सारा सियासी खेल हो रहा है और आठवीं सीट के लिए बीजेपी के प्रत्याशी हैं संजय सेठ और सपा के प्रत्याशी हैं आलोक रंजन। अगर सीटों के गणित की बात करें तो संजय सेठ के पास फिलहाल 29 वोट हैं और अभी संजय सेठ को प्रथम वरीयता के 8 वोटों की जरूरत होगी। इसके लिए बीजेपी गुणा गणित कर रही है, लेकिन सपा भी पूरी कोशिश करती दिखाई दे रही है। दोस्तों, मौजूदा वक्त में सपा के पास 108 विधायक हैं, congress के पास 2 विधायक हैं। अगर ये नंबर जोड़ लीजिए तो ये होता है 110 का आंकड़ा, यानी कि एक विधायक की जरूरत akhilesh yadav को और होगी। इसलिए अखिलेश की नजर राजा भैया पर है। राजा भैया के पास 2 विधायक हैं। नरेश उत्तम पटेल राजा भैया से मुलाकात कर चुके हैं और उन्होंने फोन पर अखिलेश और राजा भैया की बात भी कराई है। तो दोस्तों, ये तो बात हो गई राजा भैया की, और अब बात करते हैं RLD की। RLD के पास दोस्तों 9 विधायक हैं। जयंत चौधरी का झुकाव एनडीए की तरफ भले जा चुका हो, एनडीए में शामिल होने का मन जरूर बना लिया हो, लेकिन उनके 4 ऐसे विधायक हैं, 9 में से 4 ऐसे विधायक हैं जिनमें से या तो वो samajwadi party से ताल्लुक रखते रहे हैं या फिर वो जयंत चौधरी के इस फैसले से नाराज हैं। वो नेता कौन से हैं जो samajwadi party का समर्थन कर सकते हैं और अंदर खाने किसी तरह की कोई खिचड़ी पक रही है क्या? 2022 में जो विधानसभा चुनाव हुआ दोस्तों, उसमें रालौत के सिंबल पर जीतकर विधायक बने थे। उनमें से एक हैं चंदन चौहान, मदन भैया, अशरफ अली और गुलाम मोहम्मद। इतना ही नहीं दोस्तों, सुभाषपा के 6 विधायक हैं। जी हां, ओपी राजभर की पार्टी की हम बात कर रहे हैं। विधानसभा चुनाव जब हुआ तो 6 विधायक उनके जीत कर आए, उनमें से 3 विधायक पुराने सपाई हैं। लेकिन पेच कहां पर है? पेच है कि सपा के विधायक इरफान सोलंकी और रमाकांत यादव जेल में हैं। बीजेपी की पूरी कोशिश है कि ये दोनों विधायक वोटिंग के लिए ना आ पाएं और सपा पूरी तैयारी कर रही है कि इन विधायकों को वोटिंग के दिन लाया जाए। इसके लिए सपा कानूनी सलाह भी ले रही है। कोर्ट के जरिए सपा इन दोनों विधायकों को वोटिंग के लिए लाने की कोशिश करेगी। साथ ही अब्बास अंसारी जो सुभाषपा के विधायक हैं, उन पर भी samajwadi party की नजर है। जी हां दोस्तों, क्योंकि मुख्तार के भाई अफजाल अंसारी को samajwadi party ने गाजीपुर से टिकट दिया है। ऐसे में अगर ये तीनों विधायक वोटिंग के लिए आते हैं तो सपा को बहुत बड़ी परेशानी नहीं होने वाली है। सपा के रास्ते साफ होते दिखाई देंगे, सहूलियत मिलती दिखाई देगी।
samajwadi party को दोस्तों सिर्फ एक वोट का जुगाड़ करना होगा और अगर सबसे जरूरी अगर रालोद के वो चार विधायक सपा के साथ आ जाते हैं तो अखिलेश बड़ी आसानी से अपने प्रत्याशियों को जिता ले जाएंगे। कोर्ट से विधायकों को वोट के लिए लाने के लिए सपा फरलो का सहारा ले सकती है। जी हां, फरलो यानी कि जेल से कुछ दिनों की छुट्टी। पहले भी इस तरह से जेल में बंद सांसद और विधायक वोट देने के लिए फरलो के सहारे आते रहे हैं, इसलिए सपा के पास ये कानूनी रास्ता भी है जिसका इस्तेमाल वो कर सकती है। एक विधायक और हैं, वो हैं बीएसपी के उमाशंकर सिंह। उमाशंकर सिंह का वोट किसके साथ जाएगा दोस्तों, ये भी बड़ा सवाल है, बहुत अहम है। उमाशंकर कहां जाएंगे इस पर अभी उन्होंने खुलकर कुछ नहीं बोला है। तो ये है राज्यसभा चुनाव का पूरा गणित। सैंतीस वोटों की जरूरत होती है हर एक प्रत्याशी को। ऐसे में अगर akhilesh yadav की बात करें, samajwadi party की बात करें तो तीन प्रत्याशी उनके हैं, तो वोट चाहिए होंगे एक सौ ग्यारह, जिसका जो मैथमेटिक्स, जो गणित बैठ रहा है राज्यसभा चुनाव का, वो हम आपको बता रहे हैं। एक तरफ सुभाषपा के विधायक हैं, RLD के विधायक हैं। पल्लवी पटेल ने कह दिया है साफ-साफ कि वो samajwadi party के साथ हैं, उनको समर्थन करेंगी, उनके प्रत्याशियों को वोट करेंगी। इसके साथ ही साथ और क्या कुछ किया जा रहा है akhilesh yadav की तरफ से, किस तरह से खिचड़ी पक रही है या फिर रणनीति बनाई जा रही है, आ, ये बात बहुत अहम निकलकर सामने आ रही है। देखना होगा कि किसकी जीत होगी, किसकी हार होगी, लेकिन दस राज्यसभा सीटें हैं और ग्यारह प्रत्याशी हमारे सामने हैं, किसी एक की हार तो होना तय है दोस्तों। बहुत शुक्रिया।